हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज़ रिस्क की। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि किस ब्लड ग्रुप वाले लोगों को डायबिटीज़ होने का सबसे ज़्यादा खतरा रहता है और आज आप जानेंगे कि आपको अपने ब्लड ग्रुप के हिसाब से डायबिटीज़ का कितना रिस्क है। और दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि डायबिटीज़ होने के कई सारे रिस्क हैं सामान्य तौर पर, जैसे कि आपका लाइफ स्टाइल क्या है, आपका खान पान कैसा है, आप एक्सरसाइज करते हैं या नहीं करते हैं, आप भरपूर नींद लेते हैं या नहीं लेते हैं, या आप तनाव में रहते हैं या नहीं रहते। लेकिन दोस्तों, इन सब रिस्क फैक्टर्स के अलावा एक और रिस्क फैक्टर है और वो है आपका ब्लड ग्रुप। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि इस रिस्क फैक्टर के आधार पर यानी ब्लड ग्रुप के आधार पर ये कैसे तय होगा कि हमें डायबिटीज़ होने का खतरा ज़्यादा है या कम है। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि एक रिसर्च के अनुसार ओ ब्लड ग्रुप वाले लोगों को डायबिटीज़ होने का खतरा सबसे कम रहता है, जबकि इसके अलावा जितने भी ब्लड ग्रुप वाले लोग हैं उनको डायबिटीज़ होने का खतरा लगातार बना रहता है। आप समझिए दोस्तों कि 2014 में एक स्टडी की गई और उसमें ये पाया गया था, यानी इस बात का कंफर्मेशन किया था कि जितने भी नॉन ओ ब्लड ग्रुप वाले लोग हैं उनको ओ ब्लड ग्रुप वालों की तुलना में डायबिटीज़ होने का खतरा ज़्यादा रहता है। दोस्तों, इस स्टडी की डिटेल मैं बताऊं आपको तो इस स्टडी के लिए अस्सी हज़ार लोगों को शामिल किया गया था और उन सभी का ब्लड ग्रुप अलग-अलग था। लेकिन जब रिजल्ट पता किया कि कितने लोगों को डायबिटीज़ है कितने को नहीं, तो इसमें लगभग 3500 लोगों को डायबिटीज़ मिली और उसमें अधिकतर लोग वही थे जिनका ब्लड ग्रुप ओ नहीं था। तो दोस्तों, स्टडी में ये पाया गया कि ए ब्लड ग्रुप वाले लोगों को ओ ब्लड ग्रुप वालों की तुलना में 10% अधिक खतरा है, जबकि जिन लोगों का ब्लड ग्रुप बी है उन्हें ओ ब्लड ग्रुप वालों की तुलना में 21% ज़्यादा खतरा है दोस्तों। तो आप समझिएगा, इसी स्टडी में यह भी पाया गया दोस्तों कि ए बी ब्लड ग्रुप वाले लोग भी ओ ब्लड ग्रुप वाले लोगों की तुलना में अधिक खतरे में हैं और इसीलिए परिणाम निकला, ये रिजल्ट निकला कि जिन लोगों का ब्लड ग्रुप ओ है उन्हें डायबिटीज़ का खतरा कम है, जबकि जिनका ब्लड ग्रुप बी है दोस्तों उन्हें डायबिटीज़ का सबसे ज़्यादा खतरा है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमारा नाम है biovedics. Thank you.